डीजीपी ओपी सिंग ने राष्टिय सुरक्षा मुद्दे को लेकर नैशनल डिफेंस के अधिकारियों के साथ लखनव में एक मिटिंग की है डायल हंड्रेट की कार्याले में हुई इस बैठक में यूपी के सीनियर ओफिसरों ने हिस्सा लिया बताया जा रहा है कि इस बैठक में सुरक्षा के मुद्दों को आपस में साजह किया गया जिसमें सभी विदेशी अफसरों ने यूपी पुलिस की तारीफ की है और कहा कि सिमित संसाधन होने के बावजूद यूपी पुलिस अच्छा काम कर रही है और एक बहुत अच्छा इंटराक्शन हुआ जो यूपी पुलिस का नाच्छल डिफेंस कॉलेज से आर्मी और सिविल एल मिलिटरी कोडिनेशन एक बहुत बड़ी चीज होती है हम लोग हमेशा आपात काली निस्तिती में आर्मी को और मिलिटरी को मिलिटरी आफिसर के साथ कोडिनेशन करते हैं यह हमारे लिए बहुत विशेस गर्व की बात है कि पहली बार नाच्छल डिफेंस कॉलेज के आफिसे अपने विजट के दौरान उन्होंने यूपी डीजीपी से और यूपी पुलिस से इंटराक्शन किया और हम लोगों ने उन्हें यूपी पुलिस के बारे में बताया और नाच्छल लेवल पे जो राश्ट्री परिदिर्श है हमारा सुरक्षा का उसके बारे में चर्चा की लिए आपको बता दे कि इस बैठक में विदेशों से कई प्रतिनिधियों ने भाग लिया है जिसमें केन्या, आस्ट्रेलिया, आइसलेंड जैसे देशों के आर्मी अफसर मौजूद रहे लखनों से अनिल सैनी पंजाब के स्री टीवी